अचि क्या हाल चाल है उन्ना ओं हिमाच़र परदेर रिखंग सकते हैं पूरी बतासे प्रेषिच फूरी जहां कते हैं आपको railway station जाने के लिए आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा जो कि बिलकुल यह पहाड़ी इलागों में है अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे second class waiting room आपको अबलेबल मिल जाता है अमबाला डिविजन में पढ़ता है नॉर्थ रेलवे जौन में पढ़ता है और हिमाचल परदेश के मुख और उन्नाव डिश्टी का सबसे फेमस रेलवे श्टेशन में से एक माना जाता है जहाँ पे हज्जारों की संक्या में लोग ट्रैवल करते हैं और यहां से फिर आप उन्नाव के और जगा पे आप जो है वो आप घूम सकते हैं देख सकते हैं क्या क्या चीजा है अब बाहर में देखिए आपको पार्किंग की बेवस्ता मिल जाती है गाड़ी विगरा जो लगी ही ना यह बाहर ही लगी ही जिसके जरीए आप यहां से कहीं पे भी जाना है तो उन सबी जगा पे आप जा सकते हैं और रेलवी स्टेशन को बहुत ही स्वच रखा गया मतलब आप कभी भी जाईए गाना तो दिक्कत नहीं होगी सबसे अच्छी बात यह है और एक फ्लैग भी लगा गया और यह पहाड में मोजूद है पहाड उपर अगर आप देखे तो पहाड़ी नजर आगा चुकि हिमा आपको मिल जाता है जैसे आप इन करेंगे अस्टेशन में तो पहला जो कौंटर मिलागा यही पर आपको जेनलर टिकट मिल जाएगा जब कभी भी आप जाते हैं तो बुक करा सकते हैं और जेनलर टिकट को कोई ज्यादा पैसा नहीं लिया जाएगा देन आप फिर यहां से ट्रैवल कर सकते हैं तो उन्ना के लिए जो है बहुत सारी ट्रैने चलती है बहुत सारी ट्रैने आपको यहां से मिल जाएगी अब भी जो है एक वंदे बारत एक्सप्रेस भी चलाएगा जो आप यहां से ले सकते हैं तो वंदे बारत एक्सप्रेस में भी आप ट्रैवल कर है जैसा आपका बजट है उस हिसाब से आपको यहाँ पे होटल जो है वो मिल जाएगा अगर हम लोकेशन की बात करें यह नेयर गोवर्मेंट रिजनल होस्पिटल के पास है उन्नाओ का जो कि हमीरपूर हाईवे के पास ही पढ़ता है तो यहाँ पर जाएंगे रात को ब exhibits करणा फिर भी छोटा श्टेशन है लेकिन रात को बिजिट करणा फिर फिर भी आपको ओटो मिल जाएगी अलाकि रात को यह वेटिंग रूम fundament उसमें आप रूख सकते हैं नहीं तो फिर आप होटल ले सकते हैं होटल का बजट कोई ज्यादा महंगा नहीं है आप जैसा चाहें उस हिसाब से आपको यहाँ पर होटल जो है वो मिल जाता है तो कुल मिलाकर यह है देखिए रेल्वी स्टेशन जहाँ पर लोगों की जनसंख्या रहती है और यह रात का दिरिश है जो कि राज कुक की इस तरह का आपको देखने को मिलेगा लोगों की बेड़ भी काफी जादा रहती है जिसकी वगारन इस तरीके से आपको नजर आएगा लेकिन बहुत ही सुंदर जगा पर है वातवरन यहाँ का भी सुंदर है और लोग भी काफी जादा यहाँ पर मौझूद रहते हैं तो इस तरीके से आप ट्रैवल कर सकते हैं उन्नाव का प्लान कर रहे हैं तो दिल्ली चंडीगर इन सभी जगह से डारेक्ट ट्रेंड चलती है जो कि आपको मिल जाएगे उन्नाव पहुंचिएगा और उन्नाव के बाद फिर यहां से आप दूसरे जगह के लिए ट्रेंड च एक्सप्रेस भी चलती वो भी आप ले सकते हैं तो यह सारी ट्रेंड आपको मिल जाती यहां से आराम से आप कमफर्ट होके यहां से जा सकते हैं 1990 उसमें ऐसे ओपन किया गया था और यहां से फिर लोग ट्रैवल करते हैं तो यह मैंने इंट्रेंस गेट है जहां से इन करें कर सकते हैं पानी पीने की सुईधा सासाथ में सोचाले की सुईधा अंदर में भी है बाहर में भी आपको मिल जाता है और रहने का मैंने आपको बता दिया यहां पर वेटिंग रूम है वहां पर रुख सकते हैं तो यह पूरा जानकारी था कैसा लगा वीडियो कमेंट में जर पोप्लर रेल्वी श्टेशन था जिसका वीडियो आपको दिखाया टूर करके यह वंदिवारत एक्सप्रेस है जो कि यहां से हाली में चालू किया गया इससे भी आप ट्रैवल कर सकते हैं और मोस्ट पोपलर रेल्वी श्टेशन में से एक माना जाता है तो थांक्यू सो मच प्लीच चैनल को सब्सक्राइब करना थांक्यू सो मच प्रवाइब प्लीस और मुच नतुक है उन्च है